नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel UPSC IAS exam में। आज मैं Kardam Raval आपके लिए लेके आया हूँ daily current affairs जो IAS, एसएससी और आईबीपीएस की एग्जाम्स के लिए हेल्पफुल होते हैं। तो फोकस करके बनाए जाते हैं IAS एस्पिरेंट्स को, ताकि एसएससी और आईबीपीएस के स्टूडेंट्स के लिए ये ऑटोमेटिकली हेल्पफुल हो जाए। तो आज सारे के सारे जो न्यूज़ है current affairs के, वो ज़्यादातर जो हमारे पीएम नरेंद्र मोदी है, जो मिडिल ईस्ट, जो साउथ ईस्ट एशिया की विजिट के ऊपर निकले हैं, जो सिंगापुर इंडोनेशिया की विजिट उन्होंने की थी, तो उस विजिट के ऊपर के आज के current affairs है। तो आज की तारीख है 2 जून 2018 शनिवार। तो देखते हैं हमारा जो वीडियो कोर्स है वो लॉन्च हो चुका है और इसकी जो प्राइस है वो nine thousand nine hundred ninety nine rupees है। लेकिन पहले 2000 एस्पिरेंट करने, पहले 2000 रजिस्ट्रेशन करवाने वाले एस्पिरेंट को ये मिल रहा है 4999 में। और इसके लिए आपको जाना है हमारी website W W W dot U P S C I S exams dot com. Course की वैलिडिटी 2019 के मेंस exam तक की है। और अगर आप हमारी वेबसाइट विजिट करते हैं और उस वेबसाइट के अंदर आप चैट विंडो का इस्तेमाल करते हैं तो ये कोर्स आपको 4999 से भी कम अमाउंट में अवेल हो सकता है। और जो वीडियो और कंटेंट है वो अनलिमिटेड टाइम एक्सेसिबल है, PDFs are downloadable for unlimited times. तो बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे मिल रही है। 30 क्वेश्चन कि 30, अ, मॉक टेस्ट क्वेश्चन पेपर्स दिए जा रहे हैं, 50 टेस्ट पेपर्स की प्रैक्टिस के लिए दिए जा रहे हैं, फिर जीएस आर्टिकल्स, 6 महीने के current affairs, तो बहुत सारी चीज़ें इसके साथ गिव अवे में हम दे रहे हैं। तो विजिट करना ना भूले हमारी वेबसाइट और कोर्स के साथ ज़रूर से जुड़े, बिकॉज ये लाइफ टाइम ऑफर रहेगा, वन टाइम ऑफर रहेगा कि इतने अमाउंट के अंदर आपको इतनी सारी चीज़ें नहीं मिलेगी। लॉन्चिंग डिस्काउंट्स चल रहे हैं, तो विजिट करें हमारी वेबसाइट U P S C I S exams dot com और आप हमें सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म फेसबुक पर भी फॉलो कर सकते हैं। तो जो पहला करंट अफेयर निकल के आता है वो शांग्रीला डायलॉग्स के लिए है, जो हमारे नरेंद्र मोदी है, जो इंडो पैसिफिक रीजन के अंदर की नोट स्पीकर, जो हमारी जियो स्ट्रेटेजिक इवेंट हुई है शांग्रीला के वहाँ पे सिंगापुर पे, तो वहाँ पे जो डायलॉग्स हुए उसके रिलेटेड पीएम नरेंद्र मोदी ने वहाँ पे जो भी घोषणाएं की है उसके ऊपर ये एक पॉइंट बनता हुआ बन रहा है कि जो पीएम नरेंद्र मोदी है वो जो इंडो पैसिफिक रीजन है वहाँ पे किस तरह से अपना प्रभुत्व बढ़ाना चाहते हैं हिंदुस्तान का, और जो हमारी वाइब्रेंसी है इंडियाज एक्ट ईस्ट पॉलिसी, तो उसके ऊपर हम क्या-क्या फोकस करना चाहते हैं। तो पीएम नरेंद्र मोदी है उनका क्लियरली ये कहना है कि इंडो पैसिफिक जो रीजन है उसको इंटरलिंक रीजन बना देना चाहिए और यहाँ पे एक दूसरे देशों के साथ बहुत ही नज़दीकी से संबंध, संबंध बढ़ाने की ज़रूरत है। यहाँ पे 6 पॉइंट उन्होंने डिस्कस किए हैं, तो हर एक पॉइंट हम रीड आउट करके डिस्कस करेंगे। Stand for a free open and inclusive Indo Pacific region, यानी कि एक दूसरे के देशों के अंदर आवाजाही बहुत ही बहुत ही जो स्ट्रिक्ट पॉलिसीज है उनको कंट्रोल में लाकर जो बहुत ही इजी तरीका हो उस तरीके से लेके आना चाहिए। दूसरा point, South East Asia remains at the centre of Indo Pacific region, यानी कि इंडो पैसिफिक रीजन अगर डेवलप कर रहे हैं, वहां पे सारी एक्टिविटीज कर रहे हैं, तो साउथ ईस्ट एशिया का जो रीजन है उसको सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंस दिया जाएगा। तीसरा point, the necessity to involve The necessity to evolve through dialogue, a common rule based order for the region dialogue, यानी कि इस तरह के डायलॉग सेटिस्फाई करने हैं, बनाने, बना के रखने हैं रूल्स वगैरह कि कॉमन रूल हो सबके लिए, एक ही चीज सबके लिए एक ही फॉर्मूला रहेगा, किस तरह से कोई भी सिचुएशन हो तो डील आउट करना है। फिर all nations should have equal access as the right under international law to use of common places on the sea and in the air, यानी कि दरिया और जो समंदर का जो रीजन है वहां पे हर किसी के लिए इक्वल राइट रहेगा, किस तरह से उस चीज को उन लोग को यूटिलाइज करना है। Fifth point, the solution can not be found within wall of protectionism but in embracing changes, यानी कि अगर आप कोई समस्या है तो घर बैठे या फिर ऐसे नुस्ख निकालने से बात नहीं चलेगी, दीवारें बना के नहीं रखनी है, बाहर आना है, आके बात करनी है और जो मॉडिफिकेशंस चेंज चाहिए वो चेंज लाने होंगे। और जो लास्ट पॉइंट है, the connectivity initiative has to be successful, they must be built on bridge of trust, highlighting need to respect the sovereignty and territorial integrity, यानी कि यहाँ पे अगर डेवलपमेंट करना है तो जो ब्रिज बनाना है तो सॉवरेनिटी और टेरिटोरियल इंटीग्रिटी को ध्यान में रखना है और सक्सेसफुली सपोर्ट करते हुए इनिशिएटिव को आगे बढ़ाना है। तो पीएम नरेंद्र मोदी ने सिंगापुर के अंदर इंडिया का जो गेटवे है एशियन का, उसके साथ भी हाथ मिलाया। उसके अलावा 2002 के अंदर जो हमारी शुरुआत हुई थी आईआईएसएस शैंग्रीला डायलॉग्स की सिंगापुर के अंदर, तो मोस्ट इम्पोर्टेंट यहाँ पे जो गैदरिंग थी वो स्पेसिफिकली टारगेट की गई डिफेंस प्रोफेशनल को और एशिया पैसिफिक रीजन को। और 2002 से जो डायलॉग्स चल रहे थे तो वो एक बिल्ड करने की कोशिश की गई कॉन्फिडेंस को और फोस्टर किया गया प्रैक्टिकल सिक्योरिटी कोऑपरेशन को, यानी कि अब जो भी कोऑपरेशन की और सिक्योरिटी की डिफेंस की सारी बातें वो पेपर पे नहीं रहेगी बल्कि इंप्लीमेंट होके देखने को मिलेगी। तो ease communication and fruitful contracts यहाँ पे फोकस में रखे गए हैं। और जो भी रीजन, जो रीजन है यहाँ पे ये पूरा इंडो पैसिफिक रीजन का, तो यहाँ पे जो सिक्योरिटी के पॉलिसी मेकर्स है और डिफेंस की जो मैटर्स है इसको सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंस दिया जाएगा ताकि इंडो पैसिफिक रीजन जो हो अच्छी तरह से डेवलप भी हो सके और सिक्योर भी हो, और जो भी देश है उसके बीच में एक ऐसा माध्यम एस्टेब्लिश हो जिस तरह से एक दूसरे के साथ अच्छी तरह से बिहेव और कम्युनिकेट कर पाए। दूसरा जो करंट अफेयर है वो भी साउथ ईस्ट एशिया के साथ कनेक्ट करता हुआ है। तो पीएम नरेंद्र मोदी ने जो साउथ ईस्ट एशिया की अभी विजिट ली है उसके अंदर मरीन टाइम कोऑपरेशन को डेवलप करके आगे लेके आने की बहुत सारी एफर्ट्स की है। तो इंडिया और इंडोनेशिया की जो अभी मीटिंग हुई है वहां पर भी ये मरीन टाइम कोऑपरेशन के बारे में आपको देखने को मिला था कि कल का एडिटोरियल, कल के एडिटोरियल के साथ जो करंट अफेयर हमने दिए थे कल, वहां पर भी हमने कहा था, और उससे पहले यानी कि थर्टी फर्स्ट मई को भी हमने आपसे कहा था कि भाई इंडोनेशिया है उन्होंने हमसे रिक्वेस्ट की है कि आप हमारे यहाँ पे पोर्ट वगैरह डेवलप कीजिए और आप उसी का मलाका स्ट्रेट का उसका डेवलपमेंट करे और वहीं पे आप कंट्रोल भी रखे अपने हाथ में, ताकि चाइना हमारी कोई टांग न खींचे। तो इसके सामने बहुत सारी अलग अलग चीज़ें, पंद्रह एग्रीमेंट्स हमारे हुए थे साइंस एंड टेक्नोलॉजी और डिफेंस वेपन्स को लेते हुए। तो यहाँ पे जो इंडोनेशिया है उनके लिए इंडियंस ने यानी कि हिंदुस्तान ने एक चीज़ यहाँ पे लॉन्च की है कि इंडोनेशियन सिटीजन को इंडिया के अंदर तीस दिनों के लिए एकदम से फ्री वीज़ा मिलेंगे। यानी कि अगर इंडोनेशिया के कोई बंदा इंडिया के अंदर विजिट लेना चाहता है टूरिस्ट बनके, तो तीस दिनों के लिए उनको कोई वीज़ा लेने की ज़रूरत नहीं है। इसके अलावा जो हमारे दो प्रोजेक्ट चल रहे हैं, जैसे कि एक हमारी चीज़ है कि इंडियाज एक्ट ईस्ट पॉलिसी और दूसरा जो हमारा विजन है सागर, जिसका फुल फॉर्म है security and growth for all in the region. जो इस रीजन की बात हो रही है ये एशिया और इंडो पैसिफिक रीजन की बात हो रही है। और जो वहाँ के प्रेसिडेंट है विडोडो, उनका और जो हमारा सागर इनिशिएटिव है उन लोगों का जो मरीन टाइम फलक्रम पॉलिसी वो एकदम से मीट होता है, एकदम से मैच होता है। और यहाँ पे जो तीन दिन की विजिट हुई थी सिंगापुर के अंदर, तो वहाँ पर भी यूएस डिफेंस सेक्रेटरी जिम मैटिस से भी हमारे प्रेसिडेंट ने, प्राइम मिनिस्टर ने मुलाकात ली। इसके अलावा जो इंडो यूएस पैसिफिक कमांड जो नाम बदल के रखा है जो पैसिफिक कमांड से, तो यहाँ पर भी जो स्ट्रेटेजिक स्टाइल देखने को मिली है दो देशों के बीच में, उसकी अप्रिसिएशन देते हुए वहां पर भी उन्होंने विजिट की यूएस के डिफेंस सेक्रेटरी जिम मैटिस के साथ। इसके अलावा हमारे जो प्रधानमंत्री थे उन्होंने चांगी नेवल बेस के ऊपर इंडिया का जो नवल शिप है आईएनएस सतपुरा, तो उसकी विजिट ली और यहाँ पे जो ऑफिसर वगैरह थे उनके साथ बातचीत की और जो सेलर्स वगैरह थे इंडियन नेवी के उनके साथ कम्युनिकेट किया और जो रॉयल सिंगापुर नेवी है उनके साथ भी इन्होंने बातचीत की। और आईएनएस सतपुरा जो है वो चांगी नेवल बेस के ऊपर आया था ताकि वहां पे वो अपना सामान वगैरह जो चीज़ थी वो वहां पे डिप्लॉयमेंट करने के लिए आया था उस रीजन के अंदर। दूसरी बात, एक स्पेशल जेस्चर मिला है यहाँ पे ये विजिट हुई है उसके अंदर पीएम नरेंद्र मोदी के नाम के ऊपर एक ऑर्चिड को नाम दिया गया है और जो नेशनल ऑर्चिड गार्डन है सिंगापुर के अंदर वहां पे ये सिचुएशन अराइज हुई थी। और जो फाइनली जो लास्ट डे था तीन दिन की विजिट के अंदर, तो सिंगापुर के अंदर हिंदू टेम्पल को विजिट किया मोदी ने, फिर चूलिया मॉस्क को विजिट किया और demonstrating the age old people to people contact between the India and Singapore. यहाँ पे जो चूलिया मॉस्क है वहां पर ऐसी चीज आर्ट एंड कल्चर की यहाँ पे बुनी हुई है दीवारों के अंदर की, जहाँ पे पीपल ओल्ड एज के टाइम पीरियड में जो लोगों से लोगों के तक बीच के जो कॉन्टैक्ट्स हुआ करते थे इंडिया और सिंगापुर के, वहाँ पे वो सारी चीज़ें देखने को मिलती है। मैं आपको बताऊंगा चाहूँगा कि इंडियन रिलीजन के अंदर हिंदू माइथोलॉजी के हिसाब से जो गणेशा हमारे यहाँ पे पूजे जाते हैं और हमारे यहाँ पे गणेश चतुर्थी और मुंबई यानी कि महाराष्ट्र मुंबई का जो लाल बाग का राजा करके एक इवेंट होता है, उसी तरह से सिंगापुर के अंदर भी गणेश चतुर्थी मनाई जाती है। और गणेश जी जो है हमारे हिंदू रिलीजन के, वहाँ पर भी उसकी सेलिब्रेशन और उनके लिए भी बहुत सारी फेथ वहाँ पर सिंगापुर और इंडोनेशिया में भी देखने को मिलती है। तो इंडिया का बहुत सारा कनेक्शन सिंगापुर, इंडोनेशिया जैसे कंट्रीज के साथ पहले से इतिहास के टाइम पीरियड से था, ऐसी चीज़ें साबित ज़रूर से होती है। तो टाइम टू टाइम बहुत सारे चेंजेस देखने को मिले और हमसे दूर है, हालांकि डिस्टेंस है, लेकिन कल्चर और रिलीजन वाइज कहीं ना कहीं हमसे आज भी बहुत अच्छी तरह से जुड़े हुए हैं। उसके बाद आता है union government forms Kaveri water management authority. तो यहाँ पे जो कावेरी वाटर मैनेजमेंट अथॉरिटी बनाने के लिए जो सेंट्रल गवर्नमेंट ने स्टेप ले लिया है आखिरकार कि तमिलनाडु, कर्नाटक, केरला और पुडुचेरी के बीच में जो भी कम्युनिकेशंस इश्यूज चल रहे हैं कावेरी वाटर रिवर के डिस्प्यूट को लेके चलते हुए, तो उसको किस तरह से कंट्रोल किया जा सके। तो फरवरी 2018 स्पेसिफिकली अगर मैं बोलूँ तो 16 फरवरी 2018 को गवर्नमेंट जो सुप्रीम कोर्ट है उन्होंने ऑर्डर दिया था गवर्नमेंट को कि भाई आप जो है वो एक कावेरी मैनेजमेंट अथॉरिटी बनाइए, और वहाँ पे सिक्स वीक का टाइम पीरियड दिया गया था। लेकिन फिर उस जो जजमेंट दिया था उसके अंदर कर्नाटका का जो वाटर शेयरिंग पार्ट है वो बढ़ा दिया गया था, दूसरे स्टेट का कम किया गया था, तमिलनाडु का कम किया था। तो कर्नाटका को ज़्यादा पानी मिल रहा था, लेकिन सेंट्रल गवर्नमेंट ने इसके ऊपर कुछ काम नहीं किया और फिर बोला आपकी जो वर्डिक्ट थी वो हमें एम्बिग्यूटी के सामने एम्बिग्यूटी का सामना करना पड़ा आपकी वर्डिक्ट से, तो आप फिर से हमें थोड़ा सा टाइम दीजिए। फिर दो बार टाइम दिया गया और बाद में जाके फाइनली सेंट्रल गवर्नमेंट ने एपेक्स कोर्ट की बात को ध्यान में रखते हुए एक सी एम ए यानी कि कावेरी वाटर मैनेजमेंट अथॉरिटी बनाई। तो यहाँ पे कंपोजिशन किस तरह से होगा उसके ऊपर नजर डाल लेते हैं। जो सबसे लीड करेंगे, सबसे पहले होंगे, उनको बोलेंगे चेयरमैन, जो एक अथॉरिटी हो गए सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से नियुक्त किए जाएंगे और इनका टाइम पीरियड रहेगा पाँच साल का। उसके बाद ये एक सीनियर और एमिनेंट इंजीनियर होने चाहिए या फिर वाइड एक्सपीरियंस इनको होना चाहिए वाटर रिसोर्स मैनेजमेंट का, और ये एक IAS दर्जे के अफसर होना अफसर होने चाहिए या फिर इनका सेक्रेटरी या फिर एडिशनल सेक्रेटरी का रैंक होना चाहिए। इसके अलावा यहाँ पे दो पार्ट टाइम मेंबर्स आएंगे जो सेंट्रल गवर्नमेंट यहाँ पे लेके आएगी और जिनका रैंक रहेगा ज्वाइंट सेक्रेटरी, और इसको नॉमिनेट करेगी ministry of water resource, river development and Ganga rejuvenation and Ministry of Agriculture and Farmers Welfare representative respectively and four part time members. इसके अलावा और चार पार्ट टाइम मेंबर्स होंगे जो अलग अलग स्टेट से आएंगे। Administrative secretary in charge of water resource department of Kerala, Karnataka, Tamil Nadu and the union territory of Puducherry, यानी कि चार अलग अलग प्लेसेस है, चार दो तीन स्टेट है और एक यूनियन टेरिटरी है, वहां से चार लोग आएंगे। Who shall be nominated by the state government and union territory administrative respectively, यानी कि यहाँ पे जो म्युनिसिपैलिटी वगैरह बोर्ड्स होते हैं वो लोग भी अपने हिसाब से इनको अपॉइंट कर सकते हैं। यानी कि एक हो गए चेयरमैन, दूसरे दो हो गए पार्ट टाइम, वो भी सेंट्रल गवर्नमेंट के होंगे, रैंक वगैरह इनके ज्वाइंट सेक्रेटरी के लेवल के होने चाहिए और अलग अलग मिनिस्ट्री के हिसाब से आएंगे। और इसके अलावा जो तीन स्टेट और एक यूनियन टेरिटरी है, केरला, कर्नाटका, तमिलनाडु और पुडुचेरी, तो इनके एक लोकल जो टेरिटोरियल एडमिनिस्ट्रेटिव है वहां से ये एक एक लोग को अपॉइंट कर सकते हैं। और ये एक बनेगी टीम, यानी कि चार और दो छह और एक चेयरमैन सात, यानी कि सात लोगों की टीम बनेगी कावेरी वाटर मैनेजमेंट अथॉरिटी की। कावेरी वाटर मैनेजमेंट अथॉरिटी की टीम के अंदर कितने मेंबर्स होंगे, ये अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा तो आपका आंसर रहेगा सात मेंबर्स की टीम रहेगी, चार और दो छह, छह और एक चेयरपर्सन सात। तो लास्ट का जो पॉइंट है वो है सेवा भोज योजना। तो यहाँ पे यूनियन मिनिस्ट्री है ऑफ कल्चर, उन्होंने फर्स्ट जून 2018 को एक डिस्कशन दे दी है, एक ऑर्डर और एक स्कीम दे दी है कि सेवा भोज योजना। इसका मतलब है कि सेंट्रल का जो शेयर है सीजीएसटी और आईजीएसटी, यानी कि जो central goods and service tax है और integrated goods and service tax है, उसके अंदर जो फूड प्रसाद लंगर और भंडारे होते हैं रिलीजियस एक्टिविटी के अंतर्गत, जो गरीब लोगों को या फिर ज़रूरियातमंद लोगों को मुफ्त के अंदर या फिर बहुत ही अफोर्डेबल प्राइसेस के अंदर खाना खिलाया जाता है, वहाँ पे चैरिटेबल रिलीजियस इंस्टीट्यूशंस जो होते हैं उनको यहाँ पे रीइम्बर्स करने के लिए ये स्कीम लाई गई है कि central government share of central GST और इंटीग्रेटेड जीएसटी को यहाँ पे कम किया जाएगा और जो फाइनेंशियल बर्डन है इस तरह के चैरिटेबल रिलीजियस इंस्टीट्यूट का वो कम किया जाएगा। स्पेसिफिकली फूड प्रसाद लंगर यानी कि कम्युनिटी किचन बोलते हैं उसको लंगर। जो अगर आप पंजाब वगैरह से बिलोंग करते हैं या फिर पंजाब आपने विजिट किया है तो लंगर का वर्ड आपको ऑब्वियसली पता होगा। और भंडारा, भंडारा भी अगर आपने पंजाब हरियाणा वगैरह प्लेसेस विजिट किए हैं तो आपको भंडारा का मतलब भी पता होगा। भंडारा अगर आपको नहीं पता या फिर लंगर आपको नहीं पता है तो एक ऐसी प्लेस जिसकी आप विजिट करो, जैसे कि हो गया आपको अमृतसर टेम्पल, तो अमृतसर टेम्पल की विजिट करोगे तो वहां पे बहुत बड़ा टेम्पल है, बहुत ज़्यादा टाइम लगता है घूमने फिरने में, बहुत अच्छी जगह है और काफ़ी रिलीजियस एक्टिविटीज़ यहाँ के साथ कनेक्ट की हुई है। तो वहाँ पे अगर आप जाओगे तो वहाँ से आपको बाहर खाना खाने की ज़रूरत नहीं है, वहीं मंदिर के अंदर जो टेम्पल है वहीं के अंदर वहाँ से आपको खाना प्रोवाइड किया जाएगा प्रसाद के तौर के ऊपर। जो फूड मिलेगा उस फूड को भंडारा भी बोलते हैं, लंगर भी बोलते हैं। तो अगर आप वहां खाओगे तो अलग-अलग जगहों पे भंडारा का अंदर कुछ अलग चीजें मिलती है, लंगर के अंदर कुछ अलग चीजें मिलती है, लेकिन अल्टीमेटली इसका फोकस ये है कि आए हुए विजिटर को फ्री के अंदर खाना खिलाना और यहाँ पे कोई भी डिस्क्रिमिनेशन नहीं होती पब्लिक और डिवोटी के बीच में, यानी कि वो भक्त है कि नहीं है, हमारे रिलीजन के अंदर श्रद्धा रखता है कि नहीं रखता है, लेकिन दिया जाता है। तो चैरिटेबल रिलीजियस इंस्टीट्यूशन की कैटेगरीज में कौन-कौन आते हैं वो देख लेते हैं। टेम्पल, गुरुद्वारा, मॉस्क, चर्च, धार्मिक आश्रम, दरगाह, मठ, मोनेस्ट्री, ऐसी चीजें आती है। और यहाँ पे ये लोग अगर पांच साल से ज्यादा टाइम पीरियड के लिए काम कर रहे हैं और फाइनेंशियल असिस्टेंस और ग्रांट इन लोगों को मिल रही है और ये लोग अगर महीने के हिसाब से पांच हजार या उससे ज्यादा लोगों को खाना खिलाते हैं तो इन तरह के इंस्टीट्यूशन को section ten sub section 23 BBA income tax act के अंतर्गत इसको रजिस्टर करना होगा और इनको रजिस्टर करना होगा सोसाइटी के लिए जो सोसाइटी रजिस्ट्रेशन एक्ट है 21 ऑफ 1860 उसके अंदर इनको रजिस्टर करना है, या फिर पब्लिक ट्रस्ट अंदर एनी लॉ इनको रजिस्टर करना है। और जो स्टैट्यूटरी रिलीजियस बॉडी है उसका कंस्टिट्यूटेड होना चाहिए इसी तरह के कोई एक्ट के अंतर्गत। और जो ये इंस्टीट्यूशन है वो under section twelve double A of income tax आना चाहिए, जो एलिजिबल है ग्रांट वगैरह प्रोवाइड, ग्रांट वगैरह, अ, प्राप्त करने के लिए। और यहाँ पे जो एलिजिबल एलिजिबल इंस्टीट्यूशन है उनको रजिस्टर कराना है दर्पण पोर्टल के माध्यम से। यानी कि ये जो प्रोसेस थी income tax act, society act वगैरह वाली, तो ये प्रोसेस तो पब्लिक ट्रस्ट वाली, तो ये प्रोसेस तो उनको बाहर से करनी है, लेकिन सेवा भोज योजना का लाभ लेने के लिए जो उनको रजिस्ट्रेशन करवाना है रीइंबर्समेंट के लिए आईजीएसटी और सीजीएसटी, तो वो उनको दर्पण पोर्टल से मिलेगा। ये एक वेब पोर्टल है जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने लॉन्च किया था 2015 के टाइम में। तो ये जो स्कीम है इसका बेनिफिट दर्पण पोर्टल के माध्यम से ही लिया जाएगा। तो अगर आपको दर्पण पोर्टल के बारे में ज़्यादा जानकारी है तो हमें ज़रूर से कमेंट करें, और अगर आप चाहते हैं कि दर्पण पोर्टल के ऊपर एक वीडियो बनाया जाए तो आप हमें ज़रूर से कमेंट करके बताएं, तो हम आपके लिए दर्पण पोर्टल का वीडियो ज़रूर से बनाएंगे। आज के इस वीडियो में दोस्तों इतना ही। इस वीडियो को हो सके उतना लाइक करिए, शेयर करें और अपने नियर डियर्स को बोले कि इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आने वाले टाइम पीरियड में आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन उनको तुरंत प्राप्त होती रहे। थैंक यू दोस्तों, जय हिंद, भारत माता की जय, वंदे मातरम।